गले की डिजाइन बनाने के लिए हमें 12 इंच लंबा एक कपड़ा लेना है। कपड़े की चौड़ाई 9 इंच है। कपड़े पे हमें इस्त्री की सहायता से बाकरम को चिपका देना है। अब हम इसे ऐसे बीच में से फोल्ड करेंगे तो बीच में से अच्छे से आपको इसे फोल्ड कर लेना है। इसे फोल्ड करने के बाद अब हम यहाँ से चार इंच की चौड़ाई पे टिक लगाएँगे। चार इंच की चौड़ाई पे टिक लगाने के बाद अब हम गले की लंबाई पे टिक लगाएँगे तो गले की लंबाई साढ़े पाँच इंच लेना है। अब स्केल की सहायता से हम इसे ऐसे लाइन अप कर लेंगे। अब कोने की साइड से हमें ऐसे लंबाई नापनी है तो डेढ़ इंच की लंबाई पे हम टिक लगाएँगे और इसे हल्का सा गोल शेप में हम लाइन अप करेंगे। तो बिल्कुल इसी तरीके से आपको भी लाइन अप कर लेना है। अब नीचे की साइड से हमें यहाँ से लाइन अप करना है तो एक इंच की चौड़ाई पे ऐसे टिक लगाकर हम यहाँ से गोल शेप में लाइन अप करेंगे। ये देखिए ऐसे आपको लाइन अप करना है। अब ऊपर की तरफ ऐसे जाना है हमें। हल्का सा गोल शेप अंदर की तरफ लेते हुए हमें ऐसे लाइन अप कर देना है। इस तरीके से लाइन अप करने के बाद अब हम इसकी कटिंग करेंगे। तो जिस शेप में हमने लाइन अप किया है बिल्कुल उसी शेप में हम इसकी कटिंग कर लेंगे। इस तरीके से आप इस डिज़ाइन को बहुत ही इजी स्टेप में तैयार कर सकते हैं। अब हमें डिज़ाइन में यहाँ से कट कर लेना है। ये देखिए ऐसे हम डिज़ाइन की कटिंग कर लेंगे। डिज़ाइन की कटिंग करने के बाद हमारे डिज़ाइन का लुक कुछ इस तरीके से आएगा। इस डिज़ाइन की सिलाई करने के लिए अब हमें एक लंबा सा चौड़ा सा कपड़ा लेना है। सेम साइज का हमें कपड़ा लेना है। जो हमने पहले वाला साइज लिया था कपड़े का, बिल्कुल वही साइज पे हमें ऐसे डिज़ाइन को लगा देना है। इस वाले कपड़े में भी हमने पीछे के साइड में बाकरम को चिपकाया है, तो आपको अच्छे से बाकरम को चिपका लेना है। अब हम डिज़ाइन को पिन अप करेंगे और जिस शेप में हमारे डिज़ाइन की कटिंग हुई है बिल्कुल उसी शेप में हम इसके ऊपर सिलाई चला लेंगे। तो ये देखिए बिल्कुल इसी तरीके से आपको भी डिज़ाइन के ऊपर सिलाई चला लेनी है। अब हम इस लाइन को कंप्लीट करते हुए धागे को कट करेंगे और किनारे की साइड से हमें एक्स्ट्रा कपड़े की कटिंग कर लेनी है। तो यहाँ से हम एक्स्ट्रा कपड़े की कटिंग कर लेंगे। अब हमें डिज़ाइन को फोल्ड करके सीधा करना है तो फिंगर की मदद से हम अच्छे से डिज़ाइन को सीधा कर लेंगे। डिज़ाइन को सीधा करने के बाद इसे परफेक्ट शेप में बैठाने के लिए आपको डिज़ाइन को अच्छे से इस्त्री कर लेना है।
हमने डिज़ाइन को अच्छे से इस्त्री कर लिया है। अब हमें डिज़ाइन के ऊपर यहाँ से सिलाई चला देनी है। जिस शेप में हमारा गोल शेप वाला डिज़ाइन है, बिल्कुल उसी शेप में हम इसके ऊपर सिलाई चला देंगे। अब हम यहाँ से धागे को कट कर लेंगे। अब हमें इस डिज़ाइन को सूट के कपड़े में ज्वाइंट करना है। तो सूट के कपड़े में हम इस डिज़ाइन को यहाँ पर लगाएंगे। ये देखिए, ऐसे आपको लगाना है। यहाँ पे हम पिनअप लगा के इसे ज्वाइंट कर लेंगे। अब जिस शेप में हमारे डिज़ाइन की कटिंग की गई है, बिल्कुल उसी शेप में हम इसके ऊपर ऐसे सिलाई चला देंगे। यहाँ से धागे को कट करेंगे। इस लाइन को कंप्लीट करने के बाद अब हमें यहाँ से एक्स्ट्रा कपड़े की कटिंग करनी है। तो जिस शेप में हमारे डिज़ाइन की सिलाई की गई है, बिल्कुल उसी शेप में हमें एक्स्ट्रा कपड़े की कटिंग कर लेनी है। अब हमें डिज़ाइन को फोल्ड करने के लिए यहाँ से छोटे-छोटे कट कर लेने हैं। कपड़े में कपड़े में कट करने हैं, सिलाई को कट नहीं करना है। अब हम इसे फोल्ड करके ऐसे सीधा कर लेंगे। अब दोनों कपड़े को परफेक्ट शेप में बैठाने के लिए अब हम इसके किनारे की साइड में ऐसे सिलाई चलाएंगे। ये देखिए, यहाँ से हमें इसके ऊपर सिलाई चला लेनी है। डिजाइन के ऊपर सिलाई चलाते समय दोनों कपड़े को परफेक्ट शेप में बैठाते रहें, जिससे हमारे डिजाइन में परफेक्ट फिनिशिंग आएगी। इस लाइन को कंप्लीट करने के बाद अब हमें डिजाइन बनाने के लिए दो कलर का कपड़ा लेना है। एक कपड़े की चौड़ाई ढाई इंच है और एक कपड़े की चौड़ाई दो इंच है। तो ढाई इंच वाले कपड़े को हम ऐसे फोल्ड करके यहाँ पर लगाएंगे। फिर दो इंच वाले कपड़े को हम यहाँ पर ऐसे फोल्ड करके पहले वाले कपड़े के ऊपर ऐसे लगाएंगे और इसके किनारे की साइड में सिलाई चला लेंगे। तो दोनों कपड़े को ऐसे फोल्ड करके लगाकर इसके किनारे की साइड में हमें सिलाई चला देनी है। इस तरीके से आप इस डिज़ाइन को बहुत ही इजी स्टेप में तैयार कर सकती हैं। अब हमें कपड़े को यहाँ से ऐसे फोल्ड करना है और इसके ऊपर एक बराबर में सीधी सिलाई चला देनी है। ये देखिए, हमारा दो कलर वाला चौड़ी पट्टी बहुत ही आसानी से तैयार हो रहा है। इस तरीके से आप भी तैयार कर सकते हैं दो कलर वाला चौड़ी पट्टी। इस लाइन को कंप्लीट करते हुए अब हम यहाँ से धागे को कट करेंगे। अब हमें चौड़ी पट्टी के दूसरे साइड में भी सिलाई चला देनी है, जिससे हमारा चौड़ी पट्टी परफेक्ट शेप में बैठ जाएगा। अब धागे को यहाँ से कट करेंगे। चौड़ी पट्टी का अब हमें डिज़ाइन बनाने के लिए सबसे पहले जो हमारा गले का डिज़ाइन था वो ले लेना है। गले के डिज़ाइन में हम चौड़ी पट्टी को यहाँ पर ऐसे फोल्ड करके लगाएंगे। ये देखिए, यहाँ पे हमें ऐसे तिरछी में फोल्ड करना है, फिर दूसरे साइड से भी तिरछी में फोल्ड करके यहाँ पर लगाना है। अब हम इसके ऊपर सिलाई चलाएंगे। तो दोनों साइड से हमें डिज़ाइन को ऐसे तिरछी में फोल्ड करना है।
ये देखिए, एक बार इस साइड से, एक बार उस साइड से हमें ऐसे फोल्ड करके डिज़ाइन के ऊपर सिलाई चला देनी है और जिस शेप में हमारा गले का डिज़ाइन है, बिल्कुल उसी शेप में हम चौड़ी पट्टी वाले की डिज़ाइन ऐसे बनाते हुए सिलाई चला लेंगे। और अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके घंटे को बजाकर आल का ऑप्शन सेलेक्ट करें, जिससे हमारी नेक्स्ट वीडियो की नोटिफिकेशन मिलती रहेगी। इस लाइन को कंप्लीट करते हुए अब हम यहाँ से धागे को और एक्स्ट्रा कपड़े को कट कर लेंगे। तो यहाँ से हमें एक्स्ट्रा कपड़े को कट कर लेना है। अब हमें डिज़ाइन बनाने के लिए चौकोर शेप में कटा हुआ दो कलर का कपड़ा लेना है, जिसकी लंबाई और चौड़ाई दोनों पाँच इंच है। कपड़े को हम ऐसे फोल्ड कर लेंगे और कलर चेंज करते हुए एक के ऊपर एक हम कपड़े को ऐसे लगाकर एक अच्छी सी सिंपल सी डिज़ाइन बना लेंगे। अब हमें डिज़ाइन के बीचों बीच में एक बराबर में सीधी सिलाई चला लेनी है। तो यहाँ से हम ऐसे एक बराबर में सीधी सिलाई चला लेंगे सारे डिज़ाइन को अच्छे से परफेक्ट शेप में बैठाने के बाद। अब हम यहाँ से धागे को कट करेंगे। डिज़ाइन को परफेक्ट शेप में बैठाते हुए इसके किनारे की साइड में ऐसे आपको दोनों साइड में सिलाई चला लेनी है। अब हमें इस डिज़ाइन को गले के डिज़ाइन में ऐड करना है। तो ये रहा हमारा गले का डिज़ाइन। यहाँ से हम एक्स्ट्रा कपड़े की कटिंग कर लेंगे। कपड़े को थोड़ा सा और कट कर लेंगे। अब हमें इस डिज़ाइन को गले के डिज़ाइन में यहाँ पर लगाना है और जिस शेप में हमारा डिज़ाइन है बिल्कुल उसी शेप में हम यहाँ से इसके ऊपर सिलाई चला लेंगे। ये देखिए, डिज़ाइन के ऊपर आपको यहाँ से सिलाई चलानी है। इस लाइन को कंप्लीट करने के बाद आपको केवल डिज़ाइन को इस्त्री कर लेना है। इस्त्री करने पे आपका डिज़ाइन कंप्लीट हो जाएगा। Thanks for watching my video. मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में एक नए डिज़ाइन के साथ।